नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, आज आज के व्याख्यान में हम गांधी जी के राजनीतिक विचारों और उनके दर्शन पर चर्चा करेंगे। जब हम गांधी जी के दर्शन, उनके सिद्धांतों, उनके विचारों की बात करते हैं तो उस, उनके कुछ बिंदु हैं जिसमें अहिंसा, सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा, स्वराज, सर्वोदय और उनका ट्रस्टीशिप का सिद्धांत महत्वपूर्ण है। अपनी आत्मकथा सत्य के प्रयोग के अंतर्गत गांधी जी ने लिखा था कि मेरे निरंतर अनुभव ने मुझे विश्वास दिला दिया है कि सत्य से अलग कोई ईश्वर नहीं है और अहिंसा से सत्य को प्राप्त किया जा सकता है। विश्व के समस्त जीवों से प्रेम करो, हर प्राणी ईश्वर का रूप है, इसीलिए प्रेम का अधिकारी है। अहिंसा का सकारात्मक पक्ष है मानव प्रेम। अहिंसा वह नीति है जिसमें अपने विरोधी को प्रेम से जीता जाता है, उससे घृणा करके या लड़ाई से नहीं। गांधी जी की दृष्टि में किसी को कष्ट पहुँचाने का विचार भी हिंसा है। हिंसा निर्बल का आश्रय नहीं, बल्कि शक्तिशाली का अस्त्र है। गांधी जी का मानना था कि अहिंसा हर किसी के बस की बात नहीं है। जो शक्तिशाली होगा, वही अहिंसा रूपी अस्त्र को चला पाएगा। समकालीन परिस्थिति में अहिंसा का महत्व और भी बढ़ गया है। मार्टिन लूथर ने कहा है कि आज के अत्यंत विनाशकारी अस्त्रों के युग में हमारे सामने दो ही रास्ते बच जाते हैं, या तो हम अहिंसा का रास्ता अपनाएँ या अपने अस्तित्व को ही मिटा लें। गांधी जी सत्याग्रह के विषय में अपना बात रखते हैं और जो सत्य है और अहिंसा है उसका जो आपसी संबंध ही है, संबंध है, वही सत्याग्रह के विचार को जन्म देता है। सत्याग्रह सत्य पर अडिग रहना है। सत्याग्रही कभी भी पराजय स्वीकार नहीं करता है, कभी भी किसी भी परिस्थिति में सत्य से विचलित नहीं होता है। वह स्वयं सत्य पर दृढ़ रहकर अपने विरोधी के हृदय के परिवर्तन के लिए तत्पर रहता है। गांधी जी का मानना है कि सत्याग्रही को विरोधी पक्ष के साथ संवाद स्थापित करके एक दूसरे के दृष्टिकोण को समझने की प्रेरणा देनी चाहिए ताकि दोनों पक्ष सत्य का अन्वेषण कर सकें। यदि विरोधी पक्ष सत्याग्रही के आमंत्रण को स्वीकार नहीं करता है तो नैतिक दबाव के तौर तरीके को अपनाना चाहिए। सत्याग्रह का एक तरीका है सविनय अवज्ञा। मनुष्य मूलतः नैतिक प्राणी है। राज्य के कानून का पालन करने के लिए मनुष्य वहीं तक बाध्य है जहाँ तक वह जो कानून है नैतिक हो।
जो कानून नैतिकता के विरुद्ध हो, उसका विरोध करने के लिए गांधी जी ने सविनय अवज्ञा का रास्ता दिखाया। सविनय अवज्ञा का मूल अर्थ है ऐसे कानूनों का उल्लंघन करना जो अन्यायपूर्ण है। जब सरकार की किसी नीति पर विरोध प्रकट करने के लिए या किसी राजनीतिक सुधार की मांग के लिए सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए कोई कानून तोड़ा जाता है तो वह सविनय अवज्ञा है। सविनय अवज्ञा शब्द का सबसे पहले प्रयोग थोरो ने किया था। उन्होंने अपने एक निबंध में ज़िक्र किया था कि कैसे थोरो को ने कर चुकाने के लिए आ, मना कर दिया और रात भर जेल में उन्होंने एक पूरी रात जेल में बितानी पड़ी। थोरो ने तर्क दिया कि जब अपनी सरकार अन्याय करने लगे तो जनता को उसका विरोध अवश्य करना चाहिए। गांधी जी द्वारा चलाया गया 1932 का नमक सत्याग्रह भी एक तरीके से सविनय अवज्ञा का आंदोलन का ही एक उदाहरण है। विपिन चंद्र पाल, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और अरविंदो जैसे राष्ट्रवादी नेताओं ने विदेशी शासन से पूर्ण स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए स्वराज को अपना लक्ष्य बनाया। बाद में गांधी और नेहरू ने भी स्वराज प्राप्त करने को अपना लक्ष्य बनाया और गांधी के अनुसार स्वराज एक ऐसा पौधा है जो उस देश में पनपता है जो अपनी परंपराओं से जुड़े हों। पर उन परंपराओं की कमियों के प्रति भी वह सजग हो। स्वराज ऐसी व्यवस्था है जिसमें सब लोग कंधे से कंधा मिलाकर अपने राष्ट्र का निर्माण करें और उसमें योगदान दें। गांधी जी ने कहा था कि मैं ऐसे भारत का निर्माण करने का प्रयत्न करूँगा जिसमें निर्धन से निर्धन मनुष्य, यानी कि हर व्यक्ति यह अनुभव करेगा कि यह मेरा अपना देश है और इसके निर्माण में मेरा भी प्रतिभाग है, इसमें मेरा भी हाथ है। गांधी जी का यह दृष्टिकोण या जो गांधी जी का स्वराज है वो एक तरीके से लोकतंत्र का ही पर्याय है। स्वराज के साथ साथ गांधी जी सर्वोदय पर भी बल देते हैं। सर्वोदय अर्थात सबका उत्थान। गांधी जी के बाद आचार्य विनोबा भावे और जयप्रकाश नारायण ने सर्वोदय को विस्तृत सामाजिक कार्यक्रम का रूप दिया। सर्वोदय निम्न वर्ग के कल्याण को महत्व देता है, परंतु इसके लिए एक ऐसी व्यवस्था की कल्पना भी करता है जिसमें धनवान वर्ग स्वेच्छा से अपने धन को निर्धन वर्ग के कल्याण के लिए समर्पित कर दिए। सर्वोदय विशेषतः वर्ग सहयोग पर बल देता है। गांधी जी ने न्यायसीता के सिद्धांत या जो ट्रस्टीशिप का सिद्धांत है वो भी दिया। गांधी जी का मानना था कि आदर्श समाज में राज्य की कोई ज़रूरत नहीं होगी, धनवान और निर्धन का भेद मिट जाएगा। लोगों की आवश्यकताएँ इतनी सीमित हो जाएँगी कि वो प्रकृति के निकट रहकर और शारीरिक श्रम करके अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर लेंगे। पर इस अवस्था में पहुँचने में समय लगेगा और इस अवस्था में पहुँचना कठिन है।
इसलिए उन्होंने तत्कालिक व्यवस्था के के लिए गांधी जी ने एक समाधान प्रस्तुत किया, जो है ट्रस्टीशिप का सिद्धांत। गांधी जी का मानना है कि उद्योग धंधों का प्रयोग केवल सार्वजनिक हित में हो, पूंजीपति का हृदय परिवर्तन होगा और वो अपनी संपत्ति को निजी न समझकर संपूर्ण समाज की एक धरोहर समझे और अपनी निजी संपत्ति जन कल्याण के कार्य में लगाए। गांधी जी ने साध्य और साधन दोनों की पवित्रता पर विशेष बल दिया। स्वराज प्राप्ति के लिए गांधी जी ने सत्याग्रह का मार्ग दिखाया, क्योंकि सत्याग्रह एक ऐसा साधन है जो स्वराज जैसे साध्य के लिए उतना ही पवित्र है जितना कि ये लक्ष्य है। यही कारण था कि 1922 में जब आक्रोशित भीड़ ने चौरी चौरा थाने में आग लगा दी तो गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस ले लिया। गांधी जी बार बार कहते थे कि मेरे लिए अहिंसा का स्थान स्वराज से पहले है। गांधी जी एक महान कर्मयोगी थे। उनका राजनीति का आध्यात्मिकरण करने के पीछे मूल कारण नैतिकता के दोहरे मानदंडों को समाप्त करना था। उनकी दृष्टि में राजनीति धर्म और नैतिकता की ही एक शाखा थी। इसीलिए राजनीति में प्रवेश का अर्थ सत्य और न्याय की प्राप्ति की दिशा में अग्रसर होना उन्होंने माना। दलित वर्ग के उत्थान के लिए भी गांधी जी ने बात रखी। उन्होंने माना कि जो अस्पृश्यता है वो एक तरीके से अभिशाप है। उन्होंने अछूतों को हरिजन नाम दिया और हरिजन नाम के समाचार पत्र के माध्यम से जनता को शिक्षित करने का प्रयास किया। गांधी जी स्त्रियों की उन्नति पर के लिए भी प्रतिबद्ध थे। गांधी जी ने न केवल स्त्रियों की शिक्षा पर ज़ोर दिया, बल्कि स्त्रियों को पुरुषों के समान आत्म विकास के समान अवसर दिलाने की भी वो बात करते थे। गांधी जी ने बाल विवाह का हमेशा विरोध किया और विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया। गांधी जी शराब को समाज के लिए अभिशाप मानते थे। उन्होंने अपने रचनात्मक कार्य में मद्य निषेध को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया। विकेंद्रीकरण पर गांधी जी काफ़ी बल दिया करते थे। जो राजनीतिक क्षेत्र में गांधी जी का विकेंद्रीकरण था, उसका अभिप्राय यह है कि ग्राम पंचायत अपने गाँव का प्रबंध और प्रशासन करने के लिए सारे जो अधिकार हैं वो ग्राम पंचायत को दे दिए जाएँ। उनके जितने भी मामले हैं उसमें राष्ट्रीय या प्रांतीय सरकारों का हस्तक्षेप और नियंत्रण कम हो। गाँव को समस्त अधिकार देकर गांधी जी राजनीतिक सत्ता का विकेंद्रीकरण करना चाहते थे। गांधी जी ने राजनीति का सत्य, अहिंसा और साधन की पवित्रता द्वारा आध्यात्मिकरण किया।
सत्याग्रह द्वारा अन्याय और निरंकुशता का, को समाप्त करने और उसका सामना करने की राह दिखाई। और आज की जो का जो व्याख्यान है, उसमें हमने गांधी जी की जो राजनीतिक दर्शन है, उसको जाना कि किस तरीके से गांधी जी साधन और साध्य की पवित्रता पे बल देते हैं, अहिंसा पर बल देते हैं, सत्याग्रह और सर्वोदय की वो बात करते हैं। और एक नए सिद्धांत जो ट्रस्टीशिप का सिद्धांत है, जिसमें पूंजीपति पूरी तरीके से जो अपनी निजी संपत्ति है वो जन कल्याण को समर्पित करे, इसकी बात गांधी जी करते हैं। तो इस तरीके से हमने गांधी जी के राजनीतिक दर्शन को जाना। तो आशा करते हैं कि ये व्याख्यान आपके लिए लाभप्रद होगा। धन्यवाद।